हमारे शहीदों को नहीं बुलाना चाहिए, ये दिन एक एहम दिन है मनिंदर जीत सिंग बिट्टा, उन्होंने सरकार से मांग की कि शहीदों की याद में ऐसा स्मारत मना जाए जो आने वाली पीरियों की रहर रोशन कर सके ये लोग कारगिल के शहीदों को शर्धानजली देने कटा हुए हैं, ये बुरा कारेक्रम अखिल भारतिय आतलबाद विरोधी मोर्चा ने आयोज़त किया कारगिल युद के आठ साल बाद भले ही इस दिन को भुलाया जा चुका हो लेकिन शहीदों के परिवार जिनों के लिए ये दिन बेहद मायने रखता है इन शहीदों के परिवारों को सरकार से कोई गिलाशिक्वा नहीं है चाहते हैं तो सिर्फ इतना कि उनकी अजीजों की कुर्बानी को याद रखा जाए मुझे सरकार से कोई शिकायत नहीं है ना मुझे सरकार से शिकायत है In fact, मैं आपके माध्यम से अपने देश के लोगों को थैंक्स करना चाती हूँ क्योंकि इन्होंने लास्ट सेवें येर्स में जिसना से हमें सपोर्ट के है Morally जैसी भी सपोर्ट किया है मैं उनको थैंक्स कहना चाती थी और मुझे आपका एक मीडियम मिल गया मैं पे अपने फादे की तरह एफोस्ट में ही जाना चाता हूँ क्योंकि मैं उनको उनसे बहुत परभावित हुआ हूँ और I feel very proud यह समारक जो है अंग्रेजों ने भारतिय सेना के लिए बनाया जिसके उपर हम कड़े है कितनी शर्म की बात है कि साथ साल हो गए है हमारी सेना ने इतने बड़े बड़े युद किये है इतनी कुर्बानिया दिये है और अभी तक हम एक ही देश है पाकिस्तान ने भी बना दिया है अपना एक समारक जो अपने सेनिकों को शहीद सेनिकों को याद करने के लिए बहुत जरूरी है और देश में जल्द से जल्द ये बनना चाहिए शहीदों की मजारों पर लगेंगे हर बरस ने ले बतन पर मरने वालों का यही बाकी निशा होगा लेकिन अफसोस की बात यह है कि अब देश में शहीदों को याद करने की फुरसत भी किसी को नहीं बतना चाहिए